अठारह वर्ष की उम्र करियर के सपने देखने की होती है, लेकिन इस उम्र में जीवन की सांसें रुक जाए तो माता पिता के लिए इससे बड़ा और कोई दुख नहीं हो सकता। भंडारा रोड जगत रेसिडेंसी निवासी शाह परिवार के लिए भी ये दुख जीवन भर के लिए रहेगा, लेकिन तसल्ली इस बात की है कि उनका बेटा पांच लोगों को जीवनदान देकर गया। अठारह वर्षीय तीर्थ देवांग ने बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की थी और नए जीवन में प्रवेश करने जा रहा था। वह अपने पिता देवांश शाह और मां दर्शना शाह के साथ रहता था। तीर्थ को अचानक सिरदर्द हुआ और उल्टी होने लगी। परिजनों को कुछ समझ ही नहीं आया। पंद्रह नवंबर को उसे न्यू ईरा अस्पताल में भर्ती किया गया। भर्ती के वक्त उसकी स्थिति गंभीर होने के कारण उसे वेंटिलेटर पर रखा गया। डॉक्टरों ने बताया कि उसके ब्रेन में रक्तस्राव हुआ है। अथक परिश्रम के बाद भी उसे बचाया नहीं जा सका। अठारह नवंबर को न्यू ईरा अस्पताल के न्यूरोसर्जन डॉक्टर नीलेश अग्रवाल ने उसे ब्रेन डेड घोषित कर दिया। पश्चात डॉक्टरों ने परिजनों को अवयव दान के लिए प्रेरित किया। माता पिता के पास अब मृत शरीर के अलावा कुछ नहीं बचा था, इसीलिए वे भी अवयव दान करने के लिए तैयार हो गए। इसके बाद जोनल ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेशन सेंटर के अध्यक्ष डॉक्टर विभावरी दानी व सचिव डॉक्टर संजय कोलते को जानकारी दी गई। तीर्थ की एक किडनी वोखाट अस्पताल में प्रत्यारोपित की गई, जबकि दूसरी किडनी न्यू ईरा अस्पताल में छियासठ वर्ष के बुजुर्ग को दी गई। वहीं लीवर भी न्यू ईरा अस्पताल में एक छप्पन वर्षीय मरीज को दिया गया। दोनों आंखें माधव नेत्र पेढ़ी को दे दी। तीर्थ भले ही असमय इस दुनिया से चला गया, लेकिन अवयव दान कर समाज को एक मिसाल दे गया।